मैं कहाँ जाने वाली हूँ वीडियो में आप लोगों को आगे ज़रूर पता चलेगा। मेरे पास पैसे ही नहीं है कढ़ाई कुकर ख़रीदने के लिए, मेरे बर्तन बहुत ज़्यादा गंदे रहते हैं।
यहाँ पर बनाया है मैंने मक्खन आज। कई दिन से सोच रही थी इसको बनाने की, मैंने कहा आज बनाऊँ आज बनाऊँ, लेकिन इसका नंबर ही नहीं आ पा रहा था। आज मैंने इसको सुबह सुबह ही बना लिया और मक्खन बनाने के बाद इसको साथ के साथ ही गरम कर लूँगी। और आजकल मौसम जो है ठीक हो गया ना थोड़ा सा, तो मक्खन भी जो है जल्दी आ जाता है। और मैंने इसको एक घंटे पहले फ्रिज से निकाल के रख दिया था और ये जमाया नहीं है, बिना जमाए हुए निकाला है आज। और इधर इसका ये दूध सा निकला है, ये भी रखा हुआ है, इसका भी कुछ ना कुछ बनाऊंगी। और इधर मक्खन गरम कर लेती हूँ पहले, क्योंकि इसको गरम होने में बहुत टाइम लगता है। और ये एक बार ऊपर आ जाता है ना तो इस पर गैस पर ना आग जलने का भी डर रहता है बहुत ज़्यादा। इसको बहुत ज़्यादा ध्यान से बनाना पड़ता है, क्योंकि अभी थोड़ी देर के लिए मैं खड़े होकर इसको गर्म करूँगी। जैसे ही उबलने लग जाएगा ना तो बिल्कुल इसको सिम कर दूँगी गैस को, और ये धीरे धीरे जो है पकता रहेगा, क्योंकि इसको बनने में बहुत टाइम लगेगा। तो अभी जब तक मैं ये गर्म हो रहा है अच्छे से, उबाल नहीं आ रहा, और इसमें जब उबाल आता है ना तभी ऊपर जाता है। कितना भी आप ध्यान दे लो, लेकिन सिम गैस पर भी ऊपर निकल जाता है ये। और जैसे ही ये घी ऊपर निकला और आग लगी नहीं गैस में, तो इस वजह से बहुत ज़्यादा ध्यान से गरम करना पड़ता है घी। तो अब इसको मैं अच्छे से गरम कर लेती हूँ। ये देखिए घी गरम हो चुका है बहुत अच्छे से, देखो कितना साफ़ है। ऊपर से अगर निकाल लो ना तो छानने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन मैं छानूंगी। डब्बा निकाल लिया है मैंने पहले से ही, जिसमें घी था उसी डब्बे में मैं निकाल लूँगी इसे छान कर। और देखिए हमारा घर पर ही कितने अच्छे से घी बन जाता है। और जो हम दूध लेते हैं ना उसी में से दूध दूध में से घी भी निकल जाता है, जो कि हमारा घी का भी काम चल जाता है और दूध का भी। तो दोनों एक ही में से हो जाते हैं सब। अब इसको छान के रख देती हूँ।
Hello my YouTube family, Radhe Radhe. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का welcome है आपके अपने Sunita Sharma vlog पर। तो अभी मेरा पूजा पाठ सब कुछ हो चुका है और पूजा करने से पहले ना अभी मैं चावल बनने भी रख के आ चुकी हूँ, क्योंकि दाल बनी चुकी है और चावल बना लूँगी। खाना पीना जल्दी से तैयार करना है मुझे फटाफट से, क्योंकि आज इतनी जल्दी तो नहीं जा रही, खाना वाना खा के बना के खिला के उसके बाद जाऊंगी। तो आज मैं कहीं जाने वाली हूँ और आप लोग आगे का ब्लॉग ज़रूर देखिएगा। जो मेरे ब्लॉग आएंगे अब वो बहुत पसंद आने वाले हैं आप लोगों को, और उसके लिए आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा चैनल पर, अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो, क्योंकि आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए वीडियो की। और इससे आगे आने वाली वीडियो बहुत ही अच्छी आने वाली है जो कि आप लोगों को बहुत पसंद आएगी और आप लोगों को पता भी चलेगा मैं कहाँ जाने वाली हूँ, क्योंकि उसी ब्लॉग में पता चलेगा आप लोगों को इससे आगे वाले ब्लॉग में। क्योंकि अभी तो मैं खाने पीना बनाऊंगी, अभी चावल रख के आ चुकी हूँ मैं बनने के लिए, एक सीटी आएगी तो चावल भी फटाफट से बन जाएंगे। दाल चावल रोटी वही बनाऊंगी। अभी आटा लगाना है मुझे, घर का काम करना है, ये वाला थोड़ा सा काम करना है, और बाकी फिर खाना वाना खा के बाकी वैसा काम तो हो ही गया है। सुबह से मैंने बहुत सारा काम किया होता है ना, जाने से पहले ऐसा लगता है ना ये भी ख़त्म कर दो, ये भी ख़त्म कर दो काम, तो वो सब कर लिए मैंने। बाकी कपड़े वपड़े भी धोकर आ चुकी हूँ तो वो भी सूख जाएंगे। और बाकी फिर खाना पीना तो आज कुछ वैसा नहीं बनाया, इसीलिए मैंने दाल चावल रोटी बनाया। मैंने कहा इसको साइड में बना के रख दूँगी और बाकी और भी काम कर लिए मैंने। तो यही होता है क्योंकि घर से कहीं जाते हैं ना <laughs> तो फिर बहुत सारे काम फैल जाते हैं, तो इस वजह से। और जहाँ भी मैं जा रही हूँ वहाँ पर आप लोगों को देखने में, आप सबको देखने में बहुत अच्छा लगेगा। वीडियो आगे की बहुत अच्छी अच्छी आने वाली हैं, क्या होने वाला है वहाँ पर, क्या है, तो वो सब भी आप लोगों को पता चलेगा इससे आगे वाले ब्लॉग में। और हाँ, आज मैं एक कमेंट के बारे में बात करने वाली हूँ। एक कमेंट आ रहा है मेरे पे, ये कमेंट पहले भी आ चुका है और इस बार भी आया है, क्योंकि कमेंट आया मेरे बर्तनों को लेकर, और वो कमेंट है आप लोगों को दिखाती हूँ कि मतलब उसमें बोला है उन्होंने कि आपके बर्तन देखकर तो घिन आती है। तो मेरे बर्तन इतने ज़्यादा बेकार हैं, आप लोगों को इतना बेकार लग रहा है तो क्यों देख रहे हो मेरी वीडियो। सबसे पहले तो आप वीडियो मत देखो, जिसको पसंद आती है मैं वही बोलती हूँ कि जिसको पसंद आती है वही देखिए, बाकी मत देखिए। और मेरे पास पैसे ही नहीं है बर्तन खरीदने के लिए जो मैं, जो कि मैं बर्तन खरीदूँ, सबसे पहली बात। और उसके बाद में ऐसा है, आप लोग एक मतलब एक वीडियो देखते हो और कमेंट कर देते हो। मेरी सारी अगर वीडियो देखी हो तो बर्तन जो है मेरे पास बहुत सारे हैं, ऐसा नहीं है, नॉन स्टिक भी है, सब कुछ है। लेकिन जो मैंने हमेशा बताती हूँ कि मैं लोहे की कढ़ाई में बनाना पसंद करती हूँ बर्तन, मतलब कुछ भी बनाती हूँ तो मैं ज़्यादातर, और लोहे की कढ़ाई जो है आप लोगों ने देखी होगी बहुत ज़्यादा साफ़ नहीं होती है, उसको करने में बहुत टाइम लगता है। और मैं जब करती हूँ तो भी आप लोगों को दिखाती हूँ कि आज मैंने कढ़ाई साफ़ की, तो उनका यही कमेंट था, मुझे बहुत अजीब लग रहा कि बर्तनों को देखकर मतलब घिन आती है, खाने में से किसी को घिन आ सकती है, बताओ। और जबकि इतना ऐसा खाना बनता है उसको भी देखकर आपको घिन आती है, फिर तो आप पता नहीं क्या बनाते होंगे, क्या स्पेशल बनाते होंगे, समझ में नहीं आता कौन है ये। तो आज मैं इस बारे में मैंने कहा बात करती हूँ मैं, ये दो तीन दिन पहले कमेंट आया लेकिन मैं इसकी बात ही नहीं कर, कर पा रही थी इसके बारे में। और बाकी मैं पढ़ के दिखाती हूँ इस कमेंट को ना। मैंने ना स्क्रीनशॉट ले रखा था इसका कमेंट का, मैंने कहा इसका रिप्लाई ज़रूर करूँगी, क्योंकि देखिए खाने पीने के बारे में कोई कैसे बोल सकता है ऐसे, है ना। खाने पीने के बारे में कोई शायद इसमें नहीं है <laughs> इसी फ़ोन में जिससे मैं बात कर रही हूँ। तो ये उन्होंने ऐसे ही खाने पीने के बारे में बोला तो मुझे ना बहुत अजीब लगा कि खाने पीने को कोई ऐसे कैसे कह सकता है, है ना। तो चलिए फिर आज के इस वीडियो को मैं यहीं पर एंड करूंगी। आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलूंगी एक नए वीडियो के साथ, और वीडियो आगे के देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए फिर बाय बाय।
अभी चावल जो है बन चुके हैं और इधर दाल तो बन ही चुकी थी पहले ही, और तड़का भी लगा चुकी हूँ इसमें मैं, और दाल बन चुकी है। तो आप सब भी आ जाइए खाना खाने के लिए।